दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ नवा बरगर से ब्रोरजिंग अप्लिकेशन के बारे में यह अप्लिकेशन क्या है और इस अप्लिकेशन को आपने मौईल पॉन में कैसे चला सकते हैं दोस्तों इस application से आप किसी भी language को translate कर सकते हैं इसमें आप Hindi से English में, English से Hindi में या किसी भी language को आप इसले टांसलेट कर सकते हैं इसमें आपको photo translator भी मिल जगा आप photo खीच कर भी easily किसी भी language को translate कर सकते हैं इसमें आपको ब्रोजर भी दिया रहाता अगर आप चाते कोई चीज़ को सर्च करना तो आप यहां से ब्रोजर के मदद से भी सर्च कर सकते हैं इसमें आप Facebook, Twitter, YouTube, Instagram को बिना डाउनलोड के भी आप इजली यूज़ कर पाएंगे तिन सारे फीचर को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं आज की इस वीडियो आपको complete detail दूँगा तो वीडियो कभी से लाइक करके आपको चैनल को सस्क्राइब कर लेना है तो दोस्तों इस अपको आप Play Store पे जाके इजली डाउनलोड कर सकते हैं जब इस अप्लिकेशन को आप Open करेंगे तो यह एप आपके सामने कुछ इस तरह से Open और स्टार्ट हो जगा यहां आपको कुछ समय के लिए 2-3 सेकेंड वेड कर लेना है उसके बाद यह अप्लिकेशन आपके सामने Finally Open हो जगा उसके बाद यह अप्लिकेशन आपके सामने कुछ इस तरह से Open जगा आपको पर मैं Search बार का Option बिलता है अगर आप कोई वी चीज सर्च करना चांगे तो आप यहां से इजली सर्च कर सकते हैं जिसके मैं लाइन सर्च कर देता हूं तो सर्च करने बाद देख सकते हैं कि आपके सामने लाइन का जिस तरह से Chrome और Google पर रिजल्ट आता है उसी तरह से आप उस रिजल्ट को देख सकते हैं आपको टेक्स का Option मिल देगा रहा आप चाते कोई भी लेंग्वेज को टॉंसलेट करना है तो आप यहां से टॉंसलेट कर सकते हैं आप ज़ी टॉंसलेट करना जो आपका translate होना start हो जाएगा अभी देख सकते हैं मेरा हिंदी से English में translate हो चुका इस तरह से आप किसी भी language को translate कर सकते हैं टेक्स के बगल में आपको OCR का option मिलेगा अगर आप चाहते हैं फोटो किसकर translate करना ता आप यहां से फोटो किसकर भी translate कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं अपने phone में VPN को connect करना तो आपको smart server का option मिलेगा इस पर आपको click करना है click करना तो आपको इस on or पर click करना है जिसे आप click करना आपको permission मंगा जगा आप ok जिसे ही करेंगे तो आपके phone में VPN connect हो जगा उसके निचे अगर आप Google को यूज करना चांगे तो आप Google पर क्लिक करके आप इस application में Google को भी यूज कर सकते हैं अगर आप Facebook यूज करना चांगे तो आपको सिंपली Facebook पर क्लिक करना है आपको Facebook डाउनलोड भी नहीं करना पड़ेगा आपका जो भी पहले से ID बनावा आपको यहां से लॉग इन करना और आप यहां से Facebook को भी यूज कर सकते हैं उसी तरह आप यहां से Twitter को यूज कर पाएंगे अगर आप YouTube देखना चाहेंगे आपको YouTube पर किलिक करना है जिसे आप किलिक करने तो आपको YouTube है यहां पर open होजगा तो भी देख सकते हैं मेरा यह जो YouTube है यहां पर open चुगा यहां से भी आप direct कोई भी वीडियो को आप यहां से प्ले करके देख सकते हैं वीडियो अचल लाइक करके आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है